नमस्कार आदाब, मैं हूं सानिया खान, आप देख रहे हैं PraharTimes. Mumbra में अब कोरोना के दो और पॉजिटिव केस सामने आए हैं, जहां मुंब्रा में कल तक 70 कोरोना का आंकड़ा था, आज 72 तक हो गया है। आज जो कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं मुंब्रा इंग्लिश स्कूल के समीप अरमान अपार्टमेंट में मिले हैं और हम आपको दिखा रहे हैं ये उसके बाद की तस्वीरें हैं। बिल्डिंग को तत्काल सील कर दिया है थाना महानगर पालिका ने। थाने महानगर पालिका के लोगों ने चेतावनी दी है सोसाइटी वालों को कि 14 दिन तक क्वारंटाइन में रहे और जिस बिल्डिंग में कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं, जो दो के सामने आए हैं, वो किससे मिले और उनके परिवार के लोगों को कोरोना टेस्ट के लिए लेकर गए हैं। रिपोर्ट आने के बाद ही पता चलेगा कि और कितने लोग कोरोना के चपेट में हैं। मुंब्रा कौसा में अब तक 72 केस यानी कोरोना के मरीज पाए गए हैं, जिसमें से अब तक 20 के करीब लोग ठीक होकर अपने घर वापस लौटे हैं। वहीं पिछले दिनों बिलाल हॉस्पिटल में मिले एक पेशेंट जिसकी मौत हो गई थी, उनके परिवार के 8 लोगों का कोरोना टेस्ट हुआ था, जिसमें उनकी रिपोर्ट नेगेटिव आई है। और इसी के साथ एक और खबर हम आपको बता रहे हैं, महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे के सराहनीय आदेश आने के बाद प्राइवेट डॉक्टरों में खलबली मची हुई है। मुंबई में जितने भी प्राइवेट डॉक्टर हैं, सभी को सरकारी अस्पतालों में काम करने के लिए कहा गया है। उन्हें काम करना अनिवार्य है। उन्हें सरकारी अस्पतालों में अब काम करना ही होगा, वरना उनका लाइसेंस रद्द कर दिया जाएगा। ये फैसला उद्धव ठाकरे की सरकार ने लिया है। मुंबई में करीब 25,000 से अधिक डॉक्टर है। इस महामारी के बीच अपने घरों में ही कैद है। वो अपनी दुकानें तो चला रहे हैं, लेकिन इस महामारी के बीच पेशेंट्स की ज़्यादा तादाद होने के वजह से उन्हें सरकारी अस्पताल में काम करना होगा। पेशेंट्स के इलाज के लिए उन्हें आगे आना होगा, वरना उनका लाइसेंस सरकार द्वारा रद्द कर दिया जाएगा। तो इसी के साथ PraharTimes की सभी खबरें देखने के लिए सब्सक्राइब करें ताकि हर खबर आप तक पहुंचे।
ताज़ा तरीन खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। अगर आप फेसबुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।